नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 जुलाई 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है। शोभन नाम संवत्सर है। सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है। ग्रीष्म ऋतु है, आषाढ़ महीना है। कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है। नक्षत्र उत्तरा भाद्रपदा है। योग शोभन है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर नौ बजकर आठ मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से लेकर बारह बजकर पचपन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पचास मिनट से लेकर बारह बजकर इकतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर चौवन मिनट से लेकर पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मीन राशि में भ्रमण करेगा। आज के दिन बुध और नेपच्यून का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो नेपच्यून है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा एग्जॉस्टिंग साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, ट्रैवलिंग ज़्यादा हो सकती है, थोड़ा बहुत स्ट्रेस आ सकता है, लेकिन जो भी आपके महत्वपूर्ण काम है डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड और ख़ास करके फैमिली से रिलेटेड कोई भी अगर महत्वपूर्ण काम है या फिर वास्तु से रिलेटेड कोई भी अगर महत्वपूर्ण काम है, आज के दिन आप कर सकते हो और वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज के दिन आपको काफ़ी अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ आपके तृतीय भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं। उसी प्रकार जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार अगर आप मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम के बारे में सोच रहे हो, कुछ ज़्यादा कमाई के मामले में सोच रहे हो, तो आज का जो दिन है आपको कुछ नए आइडियाज़ वगैरह दे सकता है। आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ आपके द्वितीय भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन आपके हो सकते हैं। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ हो सकते हैं या फिर उससे रिलेटेड कोई अच्छी बातें, कोई अच्छी न्यूज़ खबर आपको आज मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ आप ही की राशि का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और लकी डे भी साबित हो सकता है। जो भी काम करोगे उसमें उसमें आपको सफलता मिलती हुई नजर आएगी। बहुत ज़्यादा आज आपके आने वाले दो से तीन दिनों में ट्रैवलिंग वगैरह हो सकती है, लेकिन जो भी निर्णय लोगे वो शुभ फलदायी साबित होंगे। आपके जो अंदाज है वो खरे उतरेंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ व्यय भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ लाभ भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में अंडरस्टैंडिंग भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छी बातें हो सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आपका कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। के बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ आपके दशम भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। आज के दिन थोड़ा स्ट्रेस या फिर टेंशन आप फील कर सकते हो, लेकिन <clears throat> जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है। अगर आप इंटरव्यू में जाने की सोच रहे हो या फिर किसी नए काम के मामले में सोच रहे हो तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ भाग्य भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छी बातें बातें हो सकती है। उसी प्रकार आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में ईजी ईजी मनी मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ आपके अष्टम भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण दिन है आज का। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ आपके सप्तम भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी दिन है आपके लिए। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार जो भी महत्वपूर्ण काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो। आपके जो काम है वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आज का जो दिन है आपके लिए लकी डे भी साबित हो सकता है। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आज आपको कुछ धन लाभ हो सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। पैसे के मामले में महत्वपूर्ण निर्णय भी आप ले सकते हो। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है। एक्स्ट्रा सोर्सेस ऑफ इनकम के बारे में सोच रहे हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ आपके पंचम भाव का जो बुध है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आज आपके जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
तो दोस्तों, ये था दिनांक 9 July 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।